एक बार महाराज दशरथ स्वर्ग गए राक्षसों से युद्ध करने। युद्ध करते करते महाराज को बाण लग गया और सारथी के रूप में उनकी ही तीसरी पत्नी केकई ने उस राक्षस का वध करके महाराज दशरथ को बचाया। युद्ध जीतने के बाद राजा दशरथ केकई से, राजा दशरथ केकई से, मैं तुम्हें दो वरदान देना चाहता हूँ। रानी केकई, कोई ज़रूरत नहीं है। राजा दशरथ, तुम्हें दो वरदान मांगने ही होंगे। रानी केकई, जब मुझे मांगना होगा तो मैं मांग लूँगी।
फिर वो अयोध्या वापस चले जाते हैं। अयोध्या पहुँचते ही महाराज दशरथ की दोनों पत्नियाँ रानी कौशल्या और रानी सुमित्रा उनका स्वागत करती हैं। ऋषि वशिष्ठ आते हैं। राजा दशरथ, प्रभु विराजिए। ऋषिवर बैठ जाते हैं। अगर मुझे कुछ हो जाता तो कौन इस राज्य का उत्तराधिकारी होता? ऋषि वशिष्ठ, तुमको ऋषि श्रृंगी के पास जाकर उनसे पुत्र कामेष्टि यज्ञ करने के लिए कामना करनी चाहिए। यह सुनकर राजा दशरथ ऋषि श्रृंगी के पास जाते हैं। राजा दशरथ ऋषि श्रृंगी से, ऋषिवर आपको इस दशरथ का प्रणाम। ऋषिवर आप मेरे महल अयोध्या में आकर पुत्रकामेष्टि यज्ञ करिए, मेरी आपसे प्रार्थना है। ऋषि श्रृंगी, ठीक है, मैं आकर यज्ञ करूँगा। ये ऋषि श्रृंगी वही हैं जिनसे राजा दशरथ की बेटी का विवाह हुआ था, तो इस रूप से ये अपने दामाद को ही बुलाने गए थे। राजा दशरथ महल वापस चले जाते हैं। राजमहल में अगले दिन ऋषि श्रृंगी आ जाते हैं और पुत्रेष्टि यज्ञ करते हैं। इस समय महाराज दशरथ की उम्र साठ साल यानी सिक्सटी साल की है। यज्ञ पूरा होते ही अग्निदेव प्रसाद के रूप में खीर देते हैं, जो ऋषि श्रृंगी महाराज दशरथ को दे देते हैं। महाराज दशरथ आधी खीर कौशल्या को और आधी खीर केकई को दे देते हैं, पर सुमित्रा रह जाती हैं। ये देखकर रानी कौशल्या अपने में से थोड़ा भाग सुमित्रा को दे देती हैं और केकई अपने में से थोड़ा भाग सुमित्रा को दे देती हैं। सबसे पहले रानी कौशल्या ग्रहण करती हैं, फिर रानी केकई और फिर रानी सुमित्रा दोनों हिस्सों को एक एक करके ग्रहण कर लेती हैं खीर को।
जिसका तीनों पर प्रभाव पड़ता है। सबसे पहले रानी कौशल्या ने एक पुत्र को जन्म दिया, जिसके बारे में दासियों ने राजा दशरथ को बताया। फिर रानी केकई ने एक पुत्र को जन्म दिया, फिर से दासियों ने महाराज दशरथ को भी यही बताया। फिर आखिरी में रानी सुमित्रा ने दो पुत्रों को जन्म दिया, जिसका समाचार दासियों ने महाराज दशरथ को कहा। महाराज दशरथ ने दासियों को कई मालाएँ दी। वो दिन है जिस दिन ये चारों भाई पैदा हुए, वो दिन है चैत्र शुक्ल नव नवमी, जो नवरात्रि आती है चैत्र के महीने में, उसकी नवमी के दिन, चैत्र शुक्ल नवमी के दिन ही ये प्रकट हुए थे। ऋषि वशिष्ठ उन चारों पुत्रों का नामकरण करते हैं। ऋषि वशिष्ठ, रानी कौशल्या के पुत्र का नाम राम होगा, रानी केकई के पुत्र का नाम भरत और रानी सुमित्रा के एक पुत्र का नाम लक्ष्मण और दूसरे पुत्र का नाम शत्रुघ्न होगा। चारों के नाम सुनकर पूरा नगर हर्ष और उल्लास से भर गया और सब मंगल गीत गाने लगे। राम, लक्ष्मण और भरत शत्रुघ्न का जोड़ा बना, क्योंकि जो रानी कौशल्या ने अपने खीर के हिस्से से थोड़ा सा हिस्सा रानी सुमित्रा को दिया, तो इन दोनों हिस्सों की वजह से राम और लक्ष्मण का जोड़ा बना। और जो रानी केकई ने अपने खीर के हिस्से से थोड़ा सा हिस्सा रानी सुमित्रा को दिया, जिससे दोनों हिस्सों की वजह से भरत और शत्रुघ्न का जोड़ा बना। धीमे धीमे चारों भाई राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न नौ साल के हो गए। उन चारों को पढ़ाने का समय आ गया। ऋषि वशिष्ठ उन चारों भाइयों को अपने आश्रम ले जाने के लिए आए। चारों ने पहला दान महाराज दशरथ और तीनों रानियों से मांगा। दान लेने के बाद चारों भाई ऋषि वशिष्ठ के आश्रम चले जाते हैं। जैसे ही सब आश्रम पहुँचते हैं, वहाँ की हर चीज़ खिल उठती है। रात में उनके भाइयों को रात में अपने भाइयों को सुलाने के लिए श्री राम लोरी गाते हैं। यह सुनकर और देखकर ऋषि की पत्नी बहुत खुश होती है। तभी वह उन सारे आश्रम के बच्चों को लोरी सुनाती हैं। अगले दिन ऋषि वशिष्ठ पत्नी बच्चों को संगीत का भी ज्ञान देना चाहिए।
ऋषि वशिष्ठ, ठीक है, तो मैं बच्चों को कठोरता सिखाऊंगा और आप संगीत से निर्मलता। अब से दिन में ऋषि कठोरता सिखाते हैं और उनकी पत्नी रात में संगीत।
जब श्री राम नौ साल के हुए, उसके कई दिन बाद वैशाख शुक्ल नवमी को मिथिला के राजा जनक और रानी सुनैना ने सोने का हल चलाया, क्योंकि जब बंजर ज़मीन पर राजा रानी सोने का हल चलाएंगे तो वो उपजाऊ हो जाएगी। जब उन्हें हल चलाया तभी हल की एक जगह पर अटक गया। तभी लोगों ने वहाँ खोद खोदा, एक पत्थर पड़ा हुआ मिला। उसको हटाया तो एक बड़ा सा घड़ा है जिसमें एक बच्ची है। उस बच्ची को राजा जनक ने निकाला, उसे अपनी बेटी बना लिया। जिस कन्या को भूमि देवी ने मिथिला की धरती में रखा था, वही कन्या महाराज जनक को धरती के अंदर से मिली। राजा जनक ने उसके कई नाम रखे। राजा जनक, इसके तो कई नाम होंगे। भूमि के गर्भ से उत्पन्न हुई तो इसका नाम भूमि से भूमिजा। मेरी पुत्री मतलब जनक की पुत्री, इसलिए जनक से जानकी। मिथिला राज की राजकुमारी, इसलिए मैथिली। वैदेह राज की कुमारी, इसलिए वैदेह से वैदेही। और हल के नीचे से नीचे के भाग से उत्पन्न हुई, इसलिए सीता, क्योंकि उस हिस्से को सीत कहा जाता है, के नाम से जाना जानी जाएगी। इसने हमें संतान सुख प्रदान किया है। और यह उनके सीता जी के आने के बाद लोग खुशियाँ मनाते।
राजा जनक का असली नाम सिरध्वज है।
कुछ वर्ष बीत गए और सीता जी थोड़ी बड़ी हो गईं। एक दिन सीता जी ने शिव धनुष खेल ही खेल में खिसका दिया। वो शिव धनुष राजा को शिव जी ने दिया था, जो शिव जी ने जिससे शिव जी ने त्रिपुरासुर का वध किया था। और इस धनुष का नाम है पिनाक, शिव जी के धनुष का नाम है पिनाक। तो यह देखकर राजा ने प्रण लिया कि जब वो बड़ी हो जाएगी तो वो स्वयंवर में धनुष रखेंगे। तो राजा राजकुमार प्रत्यंचा चढ़ चढ़ाएगा, वही उसका वर होगा, क्योंकि शिव धनुष को हर कोई नहीं हिला सकता था।
सीता का होने वाला वर ही हिला सकता था सीता जी के अलावा। राजा जनक की दो बेटी हैं, सीता और उर्मिला। उनके छोटे भाई कुशध्वज की दो बेटी हैं, मांडवी और श्रुतकीर्ति। कुछ समय बाद जब समय आ गया कि जनक जी उन्हें शिक्षा के लिए भेजें चारों को, तो उन्होंने ऋषि गौतम को बुलाया। ऋषि गौतम के आते ही सीता के सीता ने प्रश्न कर दिया। गौतम ऋषि, शिक्षा क्रोध से मुक्ति पाने के लिए होती है। सीता जी, आपने अपनी पत्नी अहिल्या पर क्रोध क्यों किया था? तभी उन्हें अपनी गलती का एहसास होता है। राजा जनक गौतम ऋषि से, ऋषिवर, उसकी तरफ से मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ। गौतम ऋषि, तुम्हारी कोई गलती नहीं है, मुझे बुरा नहीं लगा। फिर वो चले जाते हैं। सीता जी और उनकी तीनों बहनों को पढ़ाने के लिए राजा जनक ने ऋषि याज्ञवल्क्य के आश्रम में भेजना आरंभ किया। सीता जी ने अपने कक्षा में अध्यापक ऋषि याज्ञवल्क्य से प्रश्न किया, सीता जी, गुरुवर, पार्वती जी की पूजा क्यों नहीं होती? यह सुनकर ऋषि ने राजा जनक को बताया। ऋषि याज्ञवल्क्य राजा से, महाराज, सीता ने प्रश्न पूछा, पार्वती जी की पूजा क्यों नहीं होती? राजा जनक प्रसन्न होकर, तो हम पार्वती जी का मंदिर बनवाएँगे। जब वो चारों पढ़कर लौटती हैं तब वो कभी कभार स्वर्ण मृग मृग देखने जाती हैं, क्योंकि सीता जी को स्वर्ण मृग देखना पसंद है। एक दिन कक्षा से वापस आते वक्त वर्षा होने लगी। तभी उन्होंने देखा कि राजा जनक के पुष्प वाटिका में मोर नाच रहे हैं। मोर को देखने लगे और नाचने भी लगे। इन सब में राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न बड़े हो जाते हैं, उनकी शिक्षा पूरी हो जाती है और वो राजमहल वापस चले जाते हैं। सबने उनका अच्छे से स्वागत किया। कुछ वर्ष बाद महाराज दशरथ अश्वमेध यज्ञ करते हैं। इसमें अश्व को दौड़ने के लिए छोड़ दिया जाता है। उस अश्व पर लिखा लेख लगा हुआ है कि अश्व को जाने दो या फिर परिणाम के लिए तैयार रहो। श्री राम मन में, अश्व को बलि से बचाने के लिए मुझे सोने का अश्व बनवा लेना चाहिए।
अश्व को बलि से बचाने के लिए श्री राम सोने का अश्व बनवा लेते हैं कि बलि में इस सोने की सोने के अश्व की बलि हो, ना कि असली अश्व की। अश्व जो दौड़ के वापस आता है, तब राजा दशरथ उसकी बलि देने जा रहे होते हैं। यह देखकर श्री राम सोने का अश्व लाते हैं। श्री राम, आप इसकी बलि दीजिए, ना कि इस प्राणी की जान। ऋषि वशिष्ठ, इस अश्व को बलि के रूप में पिघलाकर लोगों में वितरित कर दिया जाए। राजा दशरथ यही करते हैं, सोने का अश्व पिघलाकर सब में बांट बांट देते हैं।